आज हम जा रहे हैं करी बनाने उसमें डालेंगे प्याज के पकोरे यूनिक तरीके का करी है खाकर टेस्ट करके देखिएगा बहुत अच्छा लगेगा इसके लिए हमने दो प्याज ले दिया था थोड़ा साध्राक और मुच काट लिया है थोड़ा सहर्दी और चटपटा के करदी के लिए हमने ले लिया है बेसन एकप जैसे लिए है और के के लिए हमने ले लिया है अगरी दो कप लिया था ओर का जो मसाली हम तयार करेंगे पीसकर इसके लिए और भाड़ा साये लाजs sवन रिटेसा नमक स्वादन स्वाद डालेंगे इसके लिए नमक भी रख लिया है और कर्ग में हम डालेंगे तर्का और हल्दी डालेंगे वह सब हमने इकठा कर लिया है तो चलिए ग्रीन मिर्ची और यह लासन हम पीस लेते हैं और प्याज को हम अच्छा से मैस कर लेंगे सब सारा चीज तर्का नमक भी डाल दिया जुँए एक अच्छा से मैस कर लिया इसे कता हि गरम और दिया तेल गरम भूने वाला है तो ही भी आई ते भरब है तो हम डालेंगे इसमें पॉकोरे इसमें ज्यादा पतला करके नहीं डालेंगे ज्यादा मोटा भी नहीं रखेंगे मेडियम साइज का देंगे अब आए अएसे ही साव को ताल के निकाल देंगे इस तरह से हम सारी पॉको निकाल देंगे सारा पॉकोरा निकल जाएगा अब इस तेल में हम डालेंगे अंत blocking कर दो हो भाहत before इच्छ अंत कर दो दो इसमें डालेंगे पी साम्ट बार जो हमारा यह है थारा मिर्च और लांसीन का जो पेस्ट है वो डालेंगे इसमें डालेंगे अब हम जिसका मज़ेता जो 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 अब ये जो मेशन हमें रखा था काजी बलाने के लिए ये कब देता है इसको हम घोल बडा लेगे अब अच्छा से मासाला टब तक हम गोल डियार कर लेंगे मासाला कर दो कर दो कि है जेता हो आधा रखा यहां आधा रखाव यूदा मसाला पकचाने के बाद हुआ ज़िए ज़िए बिर्मापाने के मपादा अब नशाला हमारा तेल छोड़ चुका है अनुगू ज़िए अच्छा से बुजा गया है, अब इसके हम डालेंगे, जो गोर बना कर रखे रखे थे इसटे बहुत धरा से चाहिए यह हमारा तरीका है बनाने का अब भी बना कर एक पर देखिए यूनिक तरीका है हमारा एक्सपेरिमेंट किये थे बहुत तेस्टी लगा हम सोचे आप लोग को भी इखाए बना करके आप भी बनाईए प्याज के फोकोरे के साथ करी इसमें आप चाहे तो और भी पादी एड़ कर सकते हैं अगर गारा हो जाएगा तो ना गारा बनाना है ना पतला बनाना है अगर लग रहा है किसी और पानी को लेगा है इसी ये थोड़ा समय पाड़ी डाल रहे है जाहा होता जाहा होता जाहा होता जाहा है अब इसको इसको सिर्फ चलाते ही रहना है इस थोड़ दे पर तभी ये पक के तयार होगी कड़ी अब यह नमक नहीं डाले हैं बाद में डालेंगे नमक अब लेखिए हैं हमारा कड़ी उबाल चुका है तो पंदम में किस तो उबालना है बहुत अच्छा उबाला चुका है ना ये गाहा है ना पतला है एडियम में है बहुत अच्छा पर गया है अब इसमें हम डालेंगे अब गैस को हम कर देंगे बंद और इसमें डालेंगे हम पहले नमा हम उतार देते हैं कड़ी तब बंद कर देते हैं गैस तब हम डालते हैं कड़ी नमा स्वाद के मिशार अपना नमक डाल लेना है इसके बाद से हम डालेंगे इसमें जो ये दो कब जैसा अधा ही लिये थे अधा है और अभीस को अधा हरा अधा वेटिकलया और नमगे जोज़ायगे इसमेड़ी जोज़ागा है और ये आपिकली पादिकलर देखना और ये जोज़ारे आपिकलीी आपिकल द cafeteria में उबाले कि इसमें इसलिए पकॉर बास्ट लोले जब हने माई जब बंद कर देने नोड़ों के लाश्ट ऊछटा और या येदीक्वाहट ये बड़ियां भी फूल करके ऊपर आ चुकी है और बड़ी बड़ी हो गई है अब ये हो गया है तयार अब आपके लिए निकाल दाई हुआ है एक बाउल में अब इसे खाकर आप बताएं कि कैसा बना हमारा यूनीक करी वह भी हडी मीट से बनाया मैंने डाला है प्याज का पकोड़ा जरूर आप खाएं और हमें कमेंट करके बताएं और हमें लाइक शेयर सब्सक्राइब करें ताकि हम और भी जो चीज बनाएं वह आप तक पहुंचे थैंक यू